नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. कुछ दिन पहले खबर आई कि भारत सरकार ने ये फैसला किया है कि 2021 का जो census है उसकी प्रोसेस को और डिले कर दिया जाएगा। एक जनवरी 2024 तक एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स और बाउंड्रीज को फ्रीज करने के लिए बोला गया। 2024 में सब जानते हैं कि आम चुनाव होने हैं। उसका मतलब है कि census का जो सर्वे होता है, जब लोग जाते हैं और वाकई जनगणना करते हैं, तो वो तब तक नहीं होगा जब तक चुनाव ख़त्म नहीं हो जाएंगे। तो एक तरह से 2000 census का जो आंकड़ा है वो आते आते पता नहीं 2028, 29 या फिर 2030 हो जाएगा, या आएगा भी या नहीं उसके बारे में पता नहीं। census के आंकड़ों को लेके जिस तरह से इस सरकार का रवैया रहा है, पहले उन्होंने COVID का बहाना लिया, उससे डिले करते रहे, लेकिन हमको लगता है कि सरकार का डेटा रिलेटेड, मतलब कोई भी ठोस जानकारी जिससे हम लोग कह सके फिगर्स के बेसिस पे कि ये नीति गलत चल रही है, वहाँ पे ये सरकार जो है हमेशा से उसको ब्लॉक करने की कोशिश करती है किसी ना किसी तरह से। हम census के ओकेजन को लेके, इसका डिले के ओकेजन को लेके इसके बारे में बात करेंगे। आज हम इसके इतिहास के बारे में बात करेंगे, इस पूरे के पूरे जो इसके हाइलाइट्स हैं, census ऑपरेशंस हैं, इत-, इतना लंबा इतिहास रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे भी ज़्यादा जो ज़रूरी है कि वो कि आज के तारीख में किस तरह से डेटा को, अ, ब्लॉक किया जा रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो मेरे साथ बात करने के लिए हैं, अ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के centre for economic studies and planning के Himanshu के, अ, जी, एसोसिएट प्रोफेसर हैं आप, अ, सी एस पी में, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में। हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सरकार का, भारत सरकार का एक रूटीन सा एक अनाउंसमेंट था कि फिर से डिले हो गया है और अब हम लोग 1 जनवरी को फ्रीज करेंगे, उसके बाद में census, अ, कमिश्नर का ऑफिस तय करेगा कि किस तरह से उनको करना है, तो पूरा प्रोसेस डिले हो गया। हम आपसे, आप इस एरिया के सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं, हमें समझाइए कि ये जो प्रोसेस 2021 में शुरू होनी थी, जो उसका जो census था, ये इतना डिले होने से या फिर ना आने से किसी के भी हेल्थ पे क्या असर पड़ेगा?
देखिए, census हमारा सबसे बेसिक डॉक्यूमेंट है। अगर ये एकमात्र ऐसा डॉक्यूमेंट है, ऐसा आंकड़ा है जो कि गांव के लेवल तक जाता है।
माफ़ कीजिएगा, मैं आजकल जुमलों का ज़माना है, सरकार की तरफ से मतलब जुमले बहुत आते रहते हैं, तो क्या census को mother of all statistical and data operation कहा जा सकता है?
बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये बेसिस है।
जी।
census के बेसिस पे ही जो हमारे बाकी जो सैंपल सर्वे होते हैं उनके सैम्पलिंग census के बेसिस पे ही होती है।
जी।
अगर census नहीं हो तो कोई भी आप अपना अगर प्राइवेट सर्वे भी करना चाहें तो आप सैम्पलिंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको जो आंकड़े चाहिए वो आपको गांव के लेवल तक के आंकड़े चाहिए। तो जो नेशनल सैम्पल सर्वे है या नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है या आपको बाकी सारे जो सर्वे होते हैं, इन सारों का जो सैम्पलिंग बेस होता है वो census होता है। पर ये तो हो गया सांख्यिकी डाटा, अपने आंकड़ों की बात हो गई।
जी।
पर हमारे यहाँ जो census है, इस census का काफ़ी विभिन्न विभिन्न रूप में पॉलिसी में इस्तेमाल होता है।
हम्म।
और पॉलिसी में आप जो एक बेसिक चीज़ है डीलिमिटेशन जिसकी बात होती है, अभी जो आसाम में डीलिमिटेशन हो रहा है, बाकी जगह डीलिमिटेशन की बात हो रही है, विरोध भी हो रहा है, census के आंकड़े पे होता है।
जी। जी। उसको लेके बहुत विरोध भी हो रहा है।
हमारे यहाँ जो नीतिगत व्यवस्था की जाती है कि किसको पूरे देश में कितने राशन कार्ड दिए जाएंगे, वो census के आंकड़े पे होते हैं। आपको बाकी सारे कई सारे जो है वो सेंट्रल स्टेट ट्रांसफर्स होते हैं, वो census के बेसिस पे होते हैं, पॉपुलेशन बेसिस पे होते हैं। तो census का इस्तेमाल पॉलिसी लेवल पे होता है और कहीं बिल्कुल डायरेक्टली होता है, कहीं इनडायरेक्टली होता है, पर ये डे टू डे यूज़ में आता है। राजनीतिक से हमारी जो पूरी लेजिस्लेटिव सिस्टम है, डिलिमिटेशन की बात हो रही है, भले जम्मू कश्मीर में डिलिमिटेशन अभी हाल में हुआ हो, असम में हुआ हो, या बाद में 2026 में डिलिमिटेशन की बात हो रही है, वो इस census पर टिका हुआ है। उसका आधार स्तंभ census है, कैसे जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनती हैं और ये सब करती हैं। एकेडमिक लेवल पे है हमारा पूरा सांख्यिकी का जो ढांचा है जिसको लेकर आज बात हो रही है। अभी आपने कुछ ही दिनों पहले देखा होगा कि रूरल अर्बन में एस्टिमेशन को लेकर दिक्कत हो रही है, जो भी है, ये सारे सैम्पलिंग जो है वो census के बिना हो ही नहीं सकते हैं।
जी।
तो ये एक तरीके से समझे तो आप सही कह रहे हैं, मदर ऑफ स्टेटिस्टिक्स कहें हम, पर हम ये तो मतलब एक तरीके से कहें कि हमारे देश के फाउंडेशन सिर्फ स्टेटिस्टिकल लेवल पे नहीं, कई सारे मामले में census काफ़ी ज़रूरी है।
Himanshu जी, कुछ दिन पहले आपने, मतलब बहुत ही हाल में आपने एक लेक्चर डिलीवर किया था इस जटिल डेटा census, अलग अलग किस्म के जो सर्वेज हैं उसमें ख़ास तौर से जो कंज्यूमर रिलेटेड जो डेटा की ज़रूरत होती है, इन सब चीज़ों के बारे में आपने हैदराबाद में एक बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन you know insightful lecture दिया था। तो उसमें कई चीज़ें जो हैं आपने बहुत सरल तरीके से जो इस एरिया में काम नहीं करते हैं उनको समझाया था। आपकी एक बात की बहुत तीन आपने मतलब बिंदु बोले थे कि जिस तरह से एक्सप्लेन किया था, डिनायल, डिस्क्रेडिट और डिफ्लेक्ट, ये तीन डीज, अगेन एलिटरेशन का ज़माना है तो हम सब उसके उसको इस्तेमाल करते हैं क्योंकि as a tool it is convenient.
तो इसके बारे में ज़रा बताएँगे कि डिनायल, डिस्क्रेडिट और डिफ्लेक्ट, जिस तरह से आपने बताया था हमें बताएँ ज़रा।
नहीं, मेरा यही कहना था कि जो अभी पिछले, खास करके पिछले दस सालों में ये चीज़ें हमने काफ़ी देखी हैं। और देखिए, सरकारें हमेशा जो है वो डेटा को लेकर थोड़ी बहुत डरी रहती हैं।
हम्म, कोई भी सरकार हो,
अगर कोई भी सरकार हो, अगर डेटा सच बोलता है,
मतलब ऐसा नहीं कि डेटा को लेके मतलब खराब होना शुरू हुआ 2014 से, उसके पहले भी यूपीए टू खास तौर से।
नहीं, वो पहले पहले भी पहले भी हाँ पहले भी जो है, सच से डर जो है वो ज़रूरी है, सच से डरना जो है ज़रूरी है सरकारों का, और सच लेकिन जनता के बीच की ताकत भी है, और आंकड़े मुझे लगता है उस लेवल पे उस सच को बाहर ले आने में सबसे बड़ा एक योगदान, हमारे डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने में काफ़ी बड़ा योगदान निभाते हैं।
हाँ। हम्म।
और पिछले दस सालों में हमने जो देखा है कि कहीं ना कहीं एक, एक पैटर्न सा हो गया है कि जो जो आंकड़े आपको जनता को पहले जारी किए जाते थे, जनता के पैसे से कलेक्ट किए जाते हैं, जो सार्वजनिक आंकड़े होते थे, उनको जनता के पास नहीं ले जाया जा रहा है, उनको रोक लिया जा रहा है।
जी।
जैसे कंज्यूमर एक्सपेंडिचर सर्वे जो हमारा हुआ था 2017-18 में, जो एनएसएस ने किया था, नेशनल सैंपल सर्वे ने, वो पूरा सर्वे हो गया, उसकी रिपोर्ट बन गई, सब कुछ हो गया, लेकिन फिर भी सरकार ने उस डेटा को पब्लिकली रिलीज़ करने से मना कर दिया। अंत में उसको एक जर्नलिस्ट ने लीक किया, जो डेटा रेडी था, रिपोर्ट जो था रेडी था, उस रिपोर्ट को ही लीक कर दिया उसने। और वो रिपोर्ट जब लीक हुआ तो सरकार तुरंत फुर्ती में आई और जिस दिन लीक हुआ उसी दिन उसको बैन भी कर दी, बिना कोई कारण बताए हुए, बिना कोई ये किए हुए। ये पहले नहीं हुआ था। आंकड़ों पे सवाल पहले भी उठाए जाते थे, लेकिन ऐसा किसी सरकार ने नहीं किया। और मैं स्पष्ट उदाहरण देना चाहता हूँ कि इस देश में एक सबसे बड़ा जो आंकड़ों पे सवाल उठाया गया था, जिसको ग्रेट इंडियन पॉवर्टी डिबेट कहते हैं, जिसमें कि Nobel prize winner Angus Deaton involve थे, वर्ल्ड बैंक के लोग इन्वॉल्व थे, काफ़ी बड़े मार्टिन रेवेलियन और बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे। लेकिन तो तब की सरकार, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने इस डेटा को रोकने की कोशिश नहीं की, इस पर बहस की कोशिश नहीं की, बहस को रोकने की कोशिश नहीं की, ये कभी नहीं कहा कि आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये पहली बार हुआ है कि डेटा कलेक्ट हुआ है। राष्ट्रीय जो हमारी सांख्यिकी आयोग है, नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन, उसने कहा कि इसमें कोई गलती नहीं है, ये डेटा बिल्कुल सही डेटा है, फिर भी सरकार उसको रोक देती है। और रोक करके फिर अपने पाँव पे भी कुल्हाड़ी मारती है, क्योंकि वो डेटा सिर्फ पॉवर्टी एस्टिमेशन के लिए यूज़ नहीं होता है। उस डेटा का इस्तेमाल होता है हमारे देश की जो मुद्रास्फीति की दर है, इन्फ्लेशन की दर है, आज जो इन्फ्लेशन सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है, हमारे देश का जीडीपी उस डेटा के बेसिस पे बनता है। और इसका असर ये हो गया है कि आज हम 2011-12 के बेस का इन्फ्लेशन नंबर यूज़ कर रहे हैं, हमारा जीडीपी का बेस जो है वो 2011-12 का है, और अगले डाटा आने से पहले जो है हो सकता है पाँच साल और लग जाएं। तो ये पहली बार देश के इतिहास में होगा 1950 के बाद कि दो जीडीपी के जो रिवीजन होते हैं उसके बीच का जो गैप होगा वो दस साल से ज़्यादा होगा।
हम्म।
उसके पहले जो है उन्नीस सौ इक्यावन से लेके जब भी जीडीपी की जो रिवीजन होती थी वो census के साथ।
जी।
सो 1951 बेस होता था 1961 बेस होता था 71 बेस होता था।
जी।
दस साल के गैप पे वो census के डेटा पे हो जाती थी। फिर उसको और गैप को कम किया गया फिर पाँच पाँच साल के बेस पे आने लगे। आज पहली बार होगा कि हम दस या पंद्रह साल के बेस पे अपना जीडीपी revise नहीं करेंगे। तो हमारे पास ये, ये सारे डेटा फिर क्वेश्चनेबल हो जाते हैं।
राइट।
तो डिनायल एक बड़ा एक है जिसमें कि आप ज़बरदस्ती डेटा को रोकते हैं।
थोड़ा सा रुकूँगा, आप एक थोड़ा वापस जाऊँगा कि हमको सबसे पहले जो हम जैसे जो इस एरिया के सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स नहीं हैं 2017-18 के कंज्यूमर डेटा को लेके आपने बोला, इसको रोका गया, सब कुछ तैयार हो गया, नहीं हुआ अल्टीमेटली, पत्रकार ने लीक किया, मतलब वो वो रिपोर्ट की, पत्रकार लीक नहीं करते हैं, पत्रकार रिपोर्ट करते हैं, लीक कहीं और से हुआ होगा, और उसके बाद सरकार उसको बैन कर देती है। क्यों, किस चीज़ से डर था इतना?
डर ये था क्योंकि जब लीक रिपोर्ट आंकड़ों के बेसिस पे सबने देखे लीक्ड रिपोर्ट लीक्ड रिपोर्ट में बिल्कुल साफ दिख रहा था कि 2011 और 17 के बीच में गरीबी बढ़ गई थी।
क्योंकि आंकड़े तो देखे ही हैं। हाँ, तो आपने तो देखा ही है, तो तो किस चीज़ से डरा होगा? हाँ, क्या दिख रहा?
ये पहली बार हुआ था इतिहास में। उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से पहली बार हुआ था कि
जब गरीबी बढ़ गई थी मतलब ज़्यादा लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे आ गए।
ज़्यादा लोग गरीब थे। हाँ, 2011-12 से तुलना में परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन जो पुअर कहलाते हैं, जो जो सरकारी आंकड़ों के हिसाब से था, जो प्लानिंग कमीशन, जो नीति आयोग की तरफ से जो आंकड़े प्लानिंग पॉवर्टी रेट्स होते थे, अगर उसको आप कैलकुलेट करते 2017-18 में तो आपको दिखता कि गरीबी I mean poverty जो है बढ़ गई थी।
2017-18 तक। हाँ।
लोगों के monthly consumption expenditure in real terms, माने इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके, वो 2011-12 की तुलना में 17-18 में कम हो गए थे। ये नॉर्मली नहीं होता है। एक साल दो साल के अंतराल पे हो जाएगा, कभी बहुत बड़ी क्राइसिस आ जाए, COVID आ जाए तो समझ में आता है।
हम्म। दो हज़ार सत्रह अठारह तो COVID के बहुत पहले की बात है।
ग्यारह से नहीं तो पर फिर भी लंबा समय है ना, ग्यारह और सत्रह अठारह के बीच में छः साल का फ़र्क है। छः साल बाद भी अगर आपका मंथली पर कैपिटा एक्सपेंडिचर जो है वो रियल टर्म्स में कम है, ये असंभव है। माने रेयर केसेस में दिखता है, होता है। जनरली जो है डिजास्टरस डिजास्टर जहाँ होता है या स्ट्राइफ वाले एरियाज होते हैं वैसे होते हैं, नॉर्मली नहीं होता है। COVID में भी आपको एक साल के लिए जीडीपी नीचे गई, अगले साल जिस साल COVID था फिर वापस रिकवर कर जाती है।
जी जी।
पर ये छः साल के बाद भी आपका मंथली कर पर कैपिटा एक्सपेंडिचर नीचे हो ग्यारह बारह की तुलना में, ये थोड़ा जो है वो सरप्राइजिंग था। जाहिर तौर पर था कि सरकार के पास और कोई उपाय था नहीं।
तो सरकार इससे इससे घबरा रही थी। आपने गरीबों की के नंबर बढ़ गए हैं इसके बारे में जिक्र किया, तो एक चीज़ जो है, चूँकि हम लोग आज जो इंटरव्यू मतलब आपका के साथ बातचीत कर रहे हैं, ठीक इसी के पहले रिपोर्ट आई है कि इकतालीस साढ़े इकतालीस करोड़ हिंदुस्तानी पॉवर्टी लाइन के बाहर निकाले गए हैं। इस तरह का एक आंकड़ा आया कहीं एक सर्वे के बेसिस पे, अखबारों में कई जगह रिपोर्ट्स हैं, और जो सरकार के साथ जुड़े हुए जो इकोनॉमिस्ट रहे हैं, जो लोग काम किए हैं सरकार में और जो रिटायरमेंट के बाद भी आगे सरकारी नैरेटिव को बढ़ाए जा रहे हैं, उन लोगों ने सुबह से मतलब कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेजेस भेजे कि देखिए हिंदुस्तान में सरकारों ने कितना कुछ हासिल कर लिया, अब गरीबी जो है लगभग नियंत्रण में है और बिल्कुल काबू में है। तो इसके बारे में आपको क्या कहना कि इस तरह से जो आंकड़ों में जो क्लेम किया जाता है कि इतने करोड़ लोगों को हमने निकाला।
नहीं नहीं, वो वो क्लेम उन्होंने कहा है 2004 5 और 2019-20 के बीच में। तो इसमें दोनों सरकारें शामिल हैं।
जी।
तो ऐसा हो सकता है कि ज़्यादातर कमी जो है वो पहले हुई हो। हमें ये पंद्रह साल के समय की बात हम कर रहे हैं। और 2004-5 से लेकर 2011-12 तक देश में गरीबी सबसे ज़्यादा कम हुई थी। ये तो प्लानिंग कमीशन ने खुद रिलीज़ किया था, ये तो ये तो ऑफिशियल फैक्ट है।
हाँ, ये तो ये तो इस तो जी।
उसके बाद हमें जानकारी नहीं है। पर ये जो मेथड है, ये मेथड अलग है। ये हमारी तरफ से हम सरकारी तौर पे इस मेथड का इस्तेमाल गरीबी मापने के लिए नहीं करते हैं। ये यूएन का एक मेथड है जिसमें ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी का इस्तेमाल करते हैं।
जी।
ये मेथड बिल्कुल अलग है। इसमें आप देखते हैं कि आपके पास एक्सेस टू टॉयलेट है कि नहीं, इलेक्ट्रिसिटी है कि नहीं। जबकि हमारे यहाँ जो पॉवर्टी हम लोग मेजर करते हैं, जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, वो हम मनी मेट्रिक टर्म्स में करते हैं कि कितना आप खर्च करते हैं, रुपए के टर्म्स में करते हैं। तो गरीब भी जो है, अगर उसको जो है वो शहर में रह रहा है, एक स्लम में रह रहा है और उसको टॉयलेट का एक्सेस है और बिजली का एक्सेस है,
हम्म। तो उससे वो गरीब होना ख़त्म नहीं हो जाए, वो गरीब ही रहता है।
वो गरीब ही रहेगा, लेकिन इस आंकड़े में वो नहीं दिखेगा क्योंकि ये आंकड़े उस टर्म पे
जी। क्योंकि उस उसमें उसके बेसिस पे टॉयलेट है और आ, हाँ कुछ
तो, तो उस तीन चार तरीके के आंकड़े होते हैं, उसमें इनकम नहीं होता है, उसमें ये सारे आंकड़े होते हैं। तो ये सारे आंकड़े, आ, मैं पुरानी एक कहानी है, उन्नीस सौ नब्बे में आ, के आसपास में जब सरकार ने पहली बार कोशिश की गरीबों को खोजने की, जो टारगेटिंग हम कहते हैं, तब उन्होंने धारावी में एक सर्वे किया और वहाँ पे जो है वो एक एक्सक्लूजन प्रिंसिपल निकाला कि जिसके पास भी पंखा हो या कूलर हो वो जो है वो गरीब नहीं हो सकता है।
जी।
पता चला कि धारावी में सबके पास पंखे थे, पर इसका मतलब ये तो नहीं था कि धारावी गरीब नहीं है।
की कोई धारा में कोई गरीब नहीं है।
अब आज तो तो वो एक अलग पैमाना अलग है, वो मेज़र अलग है।
तो आज के हिंदुस्तान में आप बोल सकते हैं जिसके पास भी मोबाइल है और जो इंटरनेट एक्सेस करता है वो गरीब नहीं है, क्योंकि उसके पास मतलब इंफॉर्मेशन सुपर हाईवे की कनेक्टिविटी है और उसका इस्तेमाल करके अपना गुजारा कर सकते हैं।
तो ये पैमाना अलग है और ये पैमाना जो है वो हमारी तरफ से आधिकारिक तौर पे सरकार इस्तेमाल नहीं करती है और ये पैमाने का कोई कट ऑफ जो है वो इसके बारे में कोई एक कंसेंसस भी नहीं है और ना इसको वर्ल्ड बैंक इस्तेमाल करता है, ना ही हमारी देश की संस्था स्टैटिस्टिक्सल सिस्टम।
जी।
एक इसको कह सकते हैं कि एक अलग मेथड है जिसको कि इस्तेमाल किया जाता है, पर फिर भी ये 2004 से 2019 के बीच के आंकड़े हैं, इकतालीस करोड़ जब बता रहे हैं।
जी।
अब उसमें कितने 30 करोड़ अगर जो है वो पहले पाँच साल में निकल गए और बाकी जो है दस अभी हुए, तो
और बाकी जो और 2014 के बाद कितने परसेंटेज गरीबी से बाहर निकाले गए, चूँकि उसका कोई और डेफिनेट आंकड़ा नहीं है, स्पेसिफिक पीरियड स्पेसिफिक आंकड़ा नहीं है, तो इसीलिए क्यूमुलेटिव अचीवमेंट को अपना अचीवमेंट बनाना बहुत आसान है।
आ, वो वो हाँ हाँ नहीं है। हाँ, और उसके अलावा भी ये चीज़ें इस तरीके से भी होती हैं कि देखिए कंजम्पशन बढ़ाना और इनकम बढ़ाना जो है वो थोड़ी मुश्किल चीज़ होती है।
जी।
पर अगर मुझे आपको बता दिया जाए कि इन पांच आंकड़ों पे आपको जो है वो हम नंबर देंगे, तो सरकारें इस मामले में कर सकती हैं। अगर मुझे पता है कि अगर हम सिर्फ सबको टॉयलेट प्रोवाइड करेंगे, जो कि करना चाहिए, तो उससे जो है वो अगर गरीबी कम हो जाए तो गरीबी उससे, हाँ मतलब एक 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 डायमेंशन आपका कम हो रहा है, पर इसका ये मतलब नहीं है कि लोग जो हर लोग हर आदमी जो है वो उस डायमेंशन में इस्तेमाल।
तो क्या तो क्या आपको लगता है कि सरकार ने 2014 के बाद से कुछ खास जिनको ये लोग सो कॉल्ड सोशल वेलफेयर स्कीम्स बताते हैं शुरू किए हैं, टॉयलेट बनाने को फैसिलिटेट किया है, पान पीने का पानी पहुंचाने का कार्यक्रम चल रहा है, तो क्या इन चीज़ों की ग्लोबल रैंकिंग को बेहतर करने के दृष्टिकोण से किया गया ताकि हम दुनिया को बता सकें?
नहीं, ये चीज़ें ये चीज़ें नहीं, ये हमारे यहाँ ये चीज़ें पहले 2014 से पहले भी हो रही हैं।
जी।
मैंने ऐसा नहीं है कि उसके पहले इस तरीके से सारे प्रोग्राम, करीब करीब सारे प्रोग्राम, करीब करीब हर प्रोग्राम, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने से लेके, गैस प्रोवाइड करने से लेके, टॉयलेट प्रोवाइड करने से लेके और आपको पानी पीने का पानी, आई मीन 2000 आई मीन प्रेसिडेंट जब थे अबुल कलाम, तब जो है तब वो उन्होंने जो बात की थी पूरा पूरा कॉइन यूज़ किया था, providing urban amenities in rural areas.
हाँ, इस तरह के कई प्रोग्राम तो पुराने नाम से थे, ये नए नाम से चलाए जाते हैं। जी। हम्म। जी जी। hmm. Right.
तो उन्होंने उस वक्त बात की थी, उसमें बहुत सारे ये चीज़ें जो है 2000 से चली आ रही हैं, ये वाजपेयी जी के समय में भी हो रही थी, ये उसके पहले से चली आ रही हैं। तो इन चीज़ों को आ, सरकारों को करना चाहिए और बिल्कुल करना चाहिए। मुझे नहीं लगता है कि इसको ग्लोबल रैंकिंग और इन सब चीज़ों को, पर ये ऐसा भी कहना है कि यही सरकार कर रही है, पहले नहीं होता था, ये भी दोनों चीज़ों में फ़र्क है। और जाहिर तौर पे एक लेवल ऑफ हमारा जो है वो आ, हमारी क्षमता भी बढ़ गई है वो उन चीज़ों को आगे ले जाने के लिए। लोगों को भी अब समझदारी जो है वो धीरे धीरे करके बढ़ने लगी है। तो ये चीज़ें हो रही हैं, I mean ये चीज़ें स्वतः हो रही हैं और ये चीज़ें स्वतः होने के बाद भी आ, आ, हो सकता है कल को ये चीज़ें हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिसिटी हो जाए, हंड्रेड परसेंट जो है आपको टॉयलेट हो जाए, हंड्रेड परसेंट बहुत सारी चीज़ें हो जाएँ, पर इसका मतलब ये नहीं होगा कि गरीबी ख़त्म हो गई। और अभी भी हमारे पास चैलेंज बहुत ज़्यादा है।
हमारे
हम शायद ही वैसा ही एक कोई देश होंगे, रेयर देश होगा जिसकी पर कैपिटा इनकम इस लेवल पे है, लेकिन अभी भी हम हंड्रेड परसेंट लिटरेट नहीं हैं, हम नाइन्टी परसेंट भी लिटरेट नहीं हैं। तो अभी बहुत सारे हमारे न्यूट्रिशन लेवल पे अभी भी हम बहुत नीचे हैं। हमारा वर्कफोर्स पर चाइल्ड मोर्टेलिटी पे, फीमेल वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट, बहुत सारे चैलेंजेस अभी हमारे पास हैं।
चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट,
आई मीन ऐसा नहीं है कि ये, पर इन सारे चैलेंजेस पे बहुत दिनों से काम हो रहा है और कल को इस पे जो है कोई और हम आगे बढ़ेंगे, हम उस पर नए स्टेज पे जाएंगे। आज हम जिनको जो है वो गैस से दे रहे हैं, उन कल को हम इलेक्ट्रिसिटी उनको देंगे, कल हम उनको उससे भी बड़ी चीज़ देंगे। तो ये तो एक एक होते रहता है, एक ऑर्गेनिक प्रोसेस है जिसमें कि ये चीज़ें होते रहती हैं।
Census पे वापस आते हैं। अक्सर ये कहा जाता है, बाकी जो स्टैटिस्टिकल और जो डेटा सारा जो सरकार इकट्ठा करती है। अक्सर कहा जाता है कि सरकारों ने इसलिए सर्वेज या ये सब पूरा का पूरा जो सिस्टम है इसको चलाया है क्योंकि उनको खुद आवश्यकता है आंकड़ों की।
बिल्कुल।
हिंदुस्तान में जो census ऑपरेशन का इतिहास है, जो अंग्रेज़ ब्रिटिश पीरियड में जो शुरू हुआ, शायद उसी तरह से जो कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन थी उनको ज़रूरत थी। तो अगर उनको ज़रूरत थी तो आज के सरकार को क्या ज़रूरत नहीं है?
ज़्यादा ज़रूरत है आज की सरकार को, बल्कि आ, मैं तो ये कहूँगा कि आ, उस समय की सरकार से ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हमारे आ, जो चैलेंजेस हैं वो बहुत आयामी हो गए, मल्टी डायमेंशनल हो गए हैं।
फिर क्यों नहीं करती?
ऐसी स्थिति में करेक्ट इन्फॉर्मेशन का होना बिल्कुल ज़रूरी है, उसके बिना आप प्लानिंग नहीं कर सकते हैं। आपको किस ज़िले में कितने देने हैं, कितने रिसोर्सेज प्रोवाइड करने हैं, वहाँ क्या डेफिसिट है, अगर वो census का इन्फॉर्मेशन नहीं होगा तो आप कैसे करेंगे? सरकार एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की बात करती थी, अभी एस्पिरेशनल ब्लॉक्स की बात करती है। अब ये किस बेसिस पे है? अभी भी 2011 के आंकड़े पे चलेंगे, 2011 और 2014
2000 2014 के चुनाव के पहले वादे किए गए थे भारतीय जनता पार्टी द्वारा कि हम लोग इतने स्मार्ट सिटीज़ बनाएंगे, तो ये सब इन्हीं आंकड़ों के बेसिस पे किए गए होंगे आइडेंटिफिकेशन।
और बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हर एक हर एक एक तरीके से जो प्रोग्राम है कि आप इतने घर बनाएंगे, आपको कुछ तो आंकड़ा होना चाहिए ना कि कितने लोगों को घर की ज़रूरत है। आप जो है कहते हैं कि हमने दो करोड़ घर बनाए प्रधानमंत्री आवास योजना में, हमने इतने हमने इतने सड़क बनाए, हम इतने लोगों को हमने टॉयलेट दिए, हमने इतने लोगों को, आंकड़े तो चाहिए ना, उसी बेसिस पे रिसोर्स करेंगे ना। अगर जो रिसोर्स प्लानिंग होती है आपकी, वो अगर पंद्रह साल बीस साल पुराने आंकड़े पे है तो क्या रिसोर्स प्लानिंग होगी इसमें? ना आप प्लान कर सकते। अगर आपको कहा जाए कि आप पंद्रह साल के अपनी तनख्वाह के बेसिस पे अपना हिसाब किताब करें मैनेज, तो नहीं कर पाएंगे आप। इन्फ्लेशन हो गया है, चीज़ों के दाम बदल गए हैं, कंजम्पशन पैटर्न बदल गया है, लेवल ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बदल गया है। जबकि अब बाकी सारे जो विकसित देश हैं वो जो census का जो फ्रीक्वेंसी है उसको कम कर रहे हैं, दस साल से उसको कम कर रहे हैं, पाँच साल कर रहे हैं, कई देशों में कर रहे हैं।
दस साल वाला ये कई देशों में कम किया गया है।
और कई देशों में वो सिस्टम ऐसा लिया है जिसको कि ऑटोमेटिक अपडेटिंग सिस्टम करते हैं।
हम्म।
जैसे हमारे यहाँ इलेक्ट्रल रोल होता है, जैसे इलेक्ट्रल रोल में आपको हर बार एक मेजर रिवीजन करते हैं, फिर बीच बीच में समरी रिविजन्स करते हैं, वो अपडेट करते रहना पड़ता है ना, वो तो आपको अपडेट करते रहना पड़ता है।
जी।
census में भी जो है आपको एक बेस है, उसके बेसिस पे आपको रेगुलरली अपडेट करना पड़ता है। कल को एक एरिया जो है वो पेरिफेरल रूरल एरियाज़ में था, जो ग्रेटर नोएडा के पास हो या कहीं भी हो, अब वो शहर है कि गांव है, पिछले पंद्रह साल में बदल चुका है, वहाँ का ऑक्यूपेशनल पैटर्न बदल चुका है, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर नीड्स बदल चुके हैं, वहाँ के रिक्वायरमेंट बदल चुकी हैं, वहाँ के बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं।
हम्म। जी। वो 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 हाँ, वो अब ज़्यादा अर्बनाइज हो गया है। जी।
आपके पास अगर आंकड़े ही नहीं हों तो आप क्या करेंगे? तो ये तो एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। मुझे लगता है कि 10 साल क्या उससे कम होना चाहिए आज के दिन में, और हम वो कर सकते हैं, बहुत सारे देश कर सकते हैं, हमारे देश में भी हम ये कर सकते हैं। पर ये तो एक I mean blind leading the blind type से हो गया कि आपके पास पुराने आंकड़े लेकर आप जो है इसका खामियाजा जनता को भुगतना पड़ता है। आप 2011 में के आंकड़े पर हम जो है वो लोगों को राशन कार्ड देते हैं। हमने तब तय किया कि 80 करोड़ जनता को देंगे, तब हमारी जनसंख्या कुछ थी, अभी हमारी जनसंख्या 30 करोड़ ज़्यादा हो गई है, पर अभी भी हम पुराना आंकड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि हमें जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, एक्ट के हिसाब से हमें 75% रूरल एरियाज़ में, 50% अर्बन एरियाज़ में देना है।
जी। जी।
वो प्रतिशत के बेसिस पे है, एब्सोल्यूट नंबर पे नहीं है। तो 75% जो है निकालना है वो करंट पॉपुलेशन पे निकालना है। तो काफ़ी लोगों ने इस पे कैलकुलेशन किया है, तो करीब करीब पता चलता है कि 10 से 15 करोड़ लोग जो हैं वो वंचित हैं, जिनको ये राशन नहीं मिल रहा है, क्योंकि सरकार ने सरकार के पास नए आंकड़े नहीं हैं।
जी। कई बार ये भी एलिगेशन लगता है मीडिया में, खासतौर से जो लोग कमेंटेटर्स हैं, कि राजनीतिक दखलंदाजी हो रही है स्टेटिस्टिकल सिस्टम में, पूरे प्रोसेस में। तो आप तो इस एरिया में से जुड़े हुए हैं, आप मतलब जो कहेंगे कि पांचों उंगलियों पे के आपका पल्स है, तो <clears throat> ज़रा समझाएंगे कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आपने वाकई देखा है क्या?
मैंने एक एग्जाम्पल तो आपको बताया, ये पहला जो एग्जाम्पल था ये जो कि 2017-18 का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर डेटा, जब बेरोज़गारी की बात शुरू हुई इस देश में, तो हमारे यहाँ एक संस्था है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की, लेबर ब्यूरो कहलाती है, बहुत पुरानी संस्था है, बहुत बहुत पुरानी संस्था है, करीब करीब इंडिपेंडेंस के बाद से, और इस कई तरह के आंकड़े निकालती है, ये आपको वेजेस पे डेटा निकालती है।
जी। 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 बहुत हाँ।
2008 में जब फाइनेंशियल क्राइसिस विश्व में आया, तब तब की सरकार ने ये निर्णय लिया कि हमें रोज़गार के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए कि फाइनेंशियल क्राइसिस का इम्पैक्ट जो है वो क्या पड़ा, आई मीन इंटरप्राइजेज पे क्या पड़ा, लोगों के व्यवसाय पे क्या पड़ा, रोज़गार पे क्या पड़ा।
जी।
उन्होंने एक क्वार्टरली सर्वे शुरू किया और एक एनुअल सर्वे शुरू किया।
जी।
वो एनुअल सर्वे पाँच साल चला, 2009-10 से लेके फिर 2015-16 के आंकड़े जब आए, जाहिर तौर पे उस पर लिखा कि रोज़गार नहीं पैदा हो रहा है। सरकार ने कहा आप दुकान बंद कर दीजिए। क्वार्टरली सर्वे को कहा कि आप दुकान बंद कर दीजिए। हमारे यहाँ टैक्स का डेटा 1950 से पब्लिश पब्लिश होता है, उसका एक डिस्ट्रीब्यूशन जो है पब्लिश होता है।
जी। जी।
उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास में Abhijit Banerjee Nobel prize winner, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा ईपीडब्ल्यू में थॉमस पिकेटी के साथ, जो पिकेटी इनइक्वालिटी पे।
जी। हम्म। हाँ।
तत्कालीन NDA की सरकार डर गई, उसने कहा आंकड़ा ही बंद कर दो, आंकड़े बंद कर दिए गए।
जी।
फिर एक लोगों ने बोला कि भाई आंकड़े से क्या दुश्मनी है, वो तो आप जाहिर कर दो।
हम्म।
तो फिर दूसरी, फिर जो है वो दो तीन चार साल चार सालों में उस आंकड़े को फिर रिलीज़ किया गया दो हज़ार पंद्रह सोलह तक। 2016 में उस आंकड़े को लेकर वहाँ तब के जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र थे अरविंद सुब्रमण्यम, उन्होंने लिखा दिखा दिया कि इनइक्वालिटी और भी ज़्यादा बढ़ गई है।
हम्म। जी।
सरकार ने बोला कि नहीं, अब आंकड़े फिर बंद कर देंगे। तो इसके तो तरह तरह के आपके
तो उसका मतलब है कि जब भी आंकड़े जो है पॉलिटिकली अनसूटेबल होते हैं तो वो ख़त्म करते हैं।
कास्ट census पचास, मैं तो अब मैंने हज़ारों एग्जाम्पल है कि जहाँ पे कि
तो हाँ, कास्ट census मतलब लोग जान लोग जानते हैं कि लोग जानते हैं कि एक समय तक अंग्रेज़ों के समय में जब ब्रिटिश पीरियड में कास्ट census होता था, फिर ख़त्म हो गया।
आंकड़े बंद कर देते हैं। हाँ।
भारत उसके बाद आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद कास्ट को इंट्रोड्यूस नहीं किया गया। क्यों ये फैसले किया, क्यों बंद किया गया था और क्यों स्वाधीनता के बाद क्यों नहीं री इंट्रोड्यूस किया गया?
देखिए उस समय अभी नहीं, कास्ट census में हमारे यहाँ जो शेड्यूल कास्ट है उन उसका इन्यूमरेशन होता है।
जी, वो तो होता है। हाँ, शेड्यूल्ड शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट में भी जो सब कास्ट हैं वो भी रिकॉर्ड होते हैं।
ये दो इन्यूमरेशन, हाँ हाँ, उनका उनका सब कास्ट वाइज उनका इन्यूमरेशन होता है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
बाकी कैटेगरीज के लिए वो इन्यूमरेशन नहीं हुआ।
नहीं।
एक लंबा तब से peoples of people of India का इनके प्रोजेक्ट चल रहा था कि उसको कास्ट के क्लासिफिकेशन भी करना है, वो सब भी है।
जी। हाँ, जो एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे, हाँ हाँ, बहुत पब्लिश रिपोर्ट्स उनके बहुत सारे वॉल्यूम्स आए हैं।
एंथ्रोपोलॉजी वो अभी चल ही रहा है, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। हाँ, और काफ़ी बहुत सारे वॉल्यूम्स हैं।
हाँ
उस समय उस इतनी ज़रूरत नहीं महसूस की गई। उस समय महसूस किया गया कि इसको कम से कम हम कर लेते हैं, मैंने एस सी एस टी को तो कर देते हैं। मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट जिसके बेसिस पर ओबीसी रजिस्ट्रेशन लगाया गया, उसने ये चीज़ अपने रिपोर्ट में लिखी कि हमें कास्ट census करना चाहिए।
जी, बिल्कुल करना चाहिए।
सरकार ने सारी चीज़ें मानी, वो कास्ट census वाली बात नहीं मानी। तो ये जो
ये सरकार तो शायद कमिट करके भी वापस मुकर गई।
ये 2000, हाँ, और कास्ट census हुआ भी, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट census के नाम पे हुआ भी, उसके आंकड़े अलग किए गए, रजिस्ट्रार जनरल को दिए गए, लेकिन पब्लिश नहीं किए गए।
हम्म। जी, लेकिन पब्लिश नहीं किए गए।
कई तरह के सवाल उठाए गए, आंकड़ों में गलती नहीं है उसमें। ये जो है वो पार्लियामेंट्री पैनल ने रिपोर्ट करके बताया कि आंकड़ों में गलती नहीं है, जो आंकड़े जैसे हैं वो सही हैं। और
तो वो आंकड़े कहीं तो होंगे क्या वो पब्लिक डोमेन में?
आरजीआई के पास है, रजिस्ट्रार जनरल के पास है।
लेकिन पब्लिक डोमेन में कहीं उपलब्ध नहीं है।
उसको पब्लिक डोमेन में रिलीज़ करने से पहले सरकार, जो ये सरकार है उसने एक अरविंद पनागरिया जो नीति आयोग के वाइस चेयरपर्सन थे, उनके अध्यक्षता में कमेटी बना के कहा कि ये अब कास्ट census के आंकड़े को आपको रिलीज़ करेंगे या बताएंगे, जो भी एनालिसिस करके देंगे।
जी। सही।
बात आगे बढ़ी नहीं। अब इसमें क्या निकला अगर कुछ लीक हो जाता तो हमें पता चल जाता। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में कुछ एक शक हमें है, क्योंकि उसमें दिखा रहा था आंकड़े कि लोगों की खर्च कम हो गया है, गरीबी बढ़ गई है। इसमें कुछ जानकारी पता नहीं, पर जिस तरीके से ज़ोर शोर से उसका अनाउंसमेंट हुआ था, वो अचानक एक दिन जो है वो
और फिर कई सारे राजनीतिक कंसिडरेशंस रहे होंगे जिसकी वजह से उसको नहीं किया और
जो भी रहे हों, जिसकी वजह से रहे हों, तो रिलीज़ नहीं किया गया। पर ये एक ऐसा एक एग्जाम्पल नहीं है, आई मीन इसके अनेक एग्जाम्पल है जिसमें कि आई मीन आपको ये भी पता होगा जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था तो डेली डेटा ही रिलीज़ होता था कि इतने पैसे आए, इतने पैसे आए, इतने पैसे आए।
ऐसे अनेक मिलेंगे। जी। जी, लेकिन आखिर में जो फाइनल डेटा था जी।
लास्ट एक वीक में पैसा गायब कर दिया गया। अब वो समझ में आया कि
अभी भी जो दो हज़ार रुपये के जो डिमोनेटाइजेशन जिसको स्क्रैप किया गया है उसको लेके अभी कोई डेटा पब्लिक डोमेन में कोई देखने को नहीं मिलता। बीच बीच में रिपोर्ट्स आती हैं कि साठ परसेंट आ गए हैं, सत्तर परसेंट नोट्स आ गए हैं।
हाँ, तो उस डिमोनेटाइजेशन के समय में तो लास्ट वीक में जब आंकड़े गायब हो गए तो सबको पता चल गया था कि सौ प्रतिशत पैसा वापस आ गया है।
जी जी। वापस आ जाएगा। तो पूरी तरह से जो पूरा प्रोसेस था वो बिल्कुल उपयोगी नहीं था, उसके जो स्टेटेड ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें से कोई नहीं मीट किया गया।
जो भी था, जो भी था, पर आंकड़े छुपाने से सच तो नहीं बदल जाता।
जी
अगले साल अगस्त में तो आपने रिलीज़ किया उसको, उस आंकड़े को, वो पहले भी कर देते।
जी। आपसे एक आखिरी सवाल, आ, उसके बाद में लास्ट में हम census के बारे में बात करेंगे कि आपको क्या लगता है। आपने अपने जिस लेक्चर की बात मैं कर रहा था उसमें आपने डेमोक्रेसी को डेटा और स्टैटिस्टिक्स की ज़रूरत होती है और डेटा और स्टैटिस्टिक्स को भी ठीक से निकलने के लिए डेमोक्रेसी की ज़रूरत होती है। ये एक अंतर्द्वंद है, एक इंटरडिपेंडेंस है। आज की स्थिति में आपको क्या लगता है कि डेटा और स्टैटिस्टिक्स के अभाव में डेमोक्रेसी सिकुड़ता जा रहा है या फिर डेमोक्रेसी सिकुड़ने के कारण डेटा और स्टैटिस्टिक्स को दबाया जा रहा है, या दोनों में दोनों बातें सही हैं?
दोनों बातें सही हैं, दोनों बातें सही हैं। पहली बात तो बिल्कुल सही है कि डेमोक्रेसी बिना इंडिपेंडेंट डेटा के, प्रोपेगेंडा नहीं, इंडिपेंडेंट डेटा के अधूरी है।
जी, सच्चाई चाहिए।
सच्चाई चाहिए, जनता को सच्चाई चाहिए। जनता को सच्चाई होगी, सच्चाई का ज्ञात हो, ज्ञात होगी तभी जनता जो है उस चीज़ को लेकर एक इन्फॉर्म्ड ओपिनियन बनाएगी। और ये चीज़ें हमारे इलेक्टोरल डेमोक्रेसी के सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। और इसीलिए आप जो भी उन्नत देश हैं वहाँ पे स्टैटिस्टिकल सिस्टम को इंडिपेंडेंस को लेकर एक अलग कानून है।
जी।
हमारे देश में भी इस कानून को बनाने की कोशिश पिछले 20 साल से चल रही है।
जी।
जो आखिरी ड्राफ्ट है वो 2019 का ड्राफ्ट है, वो आज तक पास नहीं हुआ है। मुझे नहीं लगता कोई सरकार उसको पास करेगी, कोई उसको वो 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 इंडिपेंडेंस कोई सरकार देने वाली नहीं है।
जी। जी।
मतलब पर वो ज़रूरी है, आपके पास जानकारी नहीं हो तो आप अपनी राइट्स का इस्तेमाल कर नहीं पाएंगे। डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज़रूरी है और इंडिपेंडेंट स्टैटिस्टिक्स का होना।
जी।
इस देश में अगर कास्ट census से कोई डरता है, लोग डर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि सच्चाई बाहर आ जाएगी।
जी।
वो कौन सी सच्चाई है, लोग उस पर मोबिलाइज हो जाएंगे, ये कहा जाता है।
जी।
तो क्या सच्चाई है, पॉलिटिकली वो वो सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं।
तो पॉलिटिकल मोनोपोली खत्म हो जाए। जी जी।
इस देश की बहस जो होती है वो जाति के नाम पे हो रही है, धर्म के नाम पे हो रही है, यहाँ पे क्षेत्र के नाम पे हो रही है, बहुत सारी चीज़ों के नाम पे हो रही है।
जी।
पर सच का आना ज़रूरी है हमारे पॉलिटिकल बहस के लिए भी, पॉलिटिकल डिबेट के लिए ज़रूरी है। और दूसरा जो आपने कहा वो बिल्कुल ज़रूरी है कि डेमोक्रेसी के लिए वो ज़रूरी है, पर स्टैटिस्टिक्स के लिए भी डेमोक्रेसी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जनता को अपना डेमोक्रेसी को अपना हक के रूप में मांगना पड़ेगा, कहना पड़ेगा कि ये हमारे आंकड़े हैं, ये हमारी जानकारी है और हमें ये जानकारी मिलनी चाहिए।
बहुत ज़रूरी है। जी। बिल्कुल मिलनी चाहिए। एक आखिरी सवाल चलते चलते, आ, क्या वजह है कि डेटा और स्टैटिस्टिक्स census भी उसी में आ, शामिल होता है, आ, कभी हिंदुस्तान में पॉलिटिकल डिस्कोर्स के मुद्दे नहीं बने हैं? जनता नहीं महसूस कर पाती है आज के तारीख में, अगर हम बात करें, आम जनता से बात करें कि 2021 का की जनगणना नहीं हुई है, तो किसी को कोई समझ में नहीं आता कि इससे मुझे क्यों आवाज़ उठानी चाहिए। इसको कैसे आप पॉलिटिसाइज करेंगे इस मुद्दे को?
देखिए, ऐसा नहीं है कि डेटा को लेकर लोगों को अंदर एक एक सेंसिटिविटी नहीं है, ऐसा भी नहीं है।
जी। हम्म।
जब बीपीएल census बीपीएल census शुरू हुआ था, आंकड़े में आंकड़े में गड़बड़ी थी, जनता सड़क पे आई थी, जनता सड़क पे आई थी और सड़क पे आई थी, सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली उसको स्क्रैप करके नया ये करने की कोशिश की।
जी। हाँ, तब लोगों ने, हाँ, जनता समझ में आया। हाँ। जी। जी।
और हमें ये भी याद है कि जब पॉवर्टी के एस्टिमेट्स आए थे तो पूरे देश में छब्बीस रुपये बत्तीस रुपये पे बहस हुई थी, लोग सड़क पे उतरे थे।
जी जी जी। जी।
जब फूड सिक्योरिटी की बात आई थी उस पर भी लोग जो है सड़क पे उतरे थे। आपको कास्ट की बात को लेकर एक पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन हो रहा है, लोगों ऐसा नहीं है।
जी। हाँ।
आप जो है वो एनआरसी को लेकर जो है एक पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन हुआ था, आप डिलिमिटेशन को लेकर एक पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन हो रहा है।
जी।
तो कहीं ना कहीं ऐसा है नहीं है कि लोग जो है वो सही आंकड़ों को लेकर मोबिलाइजेशन नहीं कर पा रहे हैं। पर हाँ, ये बात ज़रूर है कि कई इसमें गूढ़ बातें होती हैं जो कि जनता के पास उस तरीके से समझा पाना मुश्किल होता है।
हम्म। मुश्किल होता है।
और इसलिए वो जो दूसरा मेरा मैंने जो बात कही थी कि डिस्क्रेडिट करना डेटा को, और उसमें जो अभी जो कड़ी है वो उसी कड़ी में है, जो अभी जो आपने जिसकी बात अभी की एक अखबार में जो आया कि आप उस पर शक पैदा कर दें कि आंकड़े गड़बड़ हैं।
जी जी। बिल्कुल। हाँ। जी। गड़बड़ है तो इसका मतलब है कि गड़बड़ है तो उसके बगैर रहा जा सकता है।
हाँ, आप हाँ मतलब वो ये किया जा सकता है, या फिर आप उस पर एक शक की सुई खड़ा कर दें, मतलब ये उस टाइप से कहे कि आप जिस पे आप करप्शन का आरोप लगा देते हैं, वो भले अब प्रूव हो चाहे नहीं हो, उस दौरान आप पाँच साल तो हाँ हाँ वो आप कह दीजिए तो फिर पाँच साल तक तो आप अंदर रहते हैं।
जी। बोल दीजिए ये भी देशद्रोही, ये ये भी ये भी राष्ट्र के इंटरेस्ट के खिलाफ है। जी जी।
तो वो चीज़ जो है वो एक डिस्क्रेडिट करना वो एक साजिश के तहत भी हो रहा है। सत्रह अठारह की जो आंकड़े हैं इसके बारे में आज तक किसी को नहीं पता है कि गड़बड़ी क्या थी।
जी। सही बात है।
लेकिन अब कह दिया कि गड़बड़ है तो गड़बड़ है।
जी।
अब जो है वो हम I mean census caste census के डेटा में गड़बड़ी है तो है, अब उस पर बहस नहीं हो पा रही है।
है।
पर कहीं ना कहीं हमें लगता है कि इसको एक जनता को इन सारी चीज़ों के बारे में एक आवाज़ तो उठानी चाहिए, क्योंकि ये आंकड़े डेमोक्रेसी के बेसिस पे हैं कि सरकार जो आपको प्रोपेगेंडा लेके आ रही है या आंकड़े लेके आ रही है,
जी। डेमोक्रेसी को आंकड़े चाहिए और आंकड़ों को भी डेमोक्रेसी चाहिए।
प्रोटेक्टिव गेयर चाहिए वो एक।
और आपने आपने मतलब बहुत ही इस जटिल सब्जेक्ट को, इस विषय को बहुत ही सरलता के साथ आपने समझाया और मुझे यकीन है कि हमारे जो दर्शक हैं उनको ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स इस मुद्दे को समझ में आई होगी। अगले साल लोकसभा के चुनाव होने ड्यू हैं। जनगणना जो है इनडेफिनेटली अभी लगता है कि पोस्टपोन हो रखा है। क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस लोकसभा चुनाव में डेटा और स्टैटिस्टिक्स के मुद्दे जो अभी हिमांशु जी के साथ हमने जो चर्चा में की, क्या ये भी मुद्दे बन सकते हैं? इस कार्यक्रम के ज़रिए हमने एक छोटी सी पहल की। हम उम्मीद करेंगे कि यही बातें आगे चल के पॉलिटिकल डिस्कोर्स में शामिल हो जाएं। धन्यवाद।